हलो एवरीवान और वेलकम टू माय चानल तो टुड़े ऐल गिव यो मारके टोर टू जाहर नगर कैम्प लुधियाना दिवाली आने वाली है और बाजारों की रौनक देखते ही बनती है तो इसलिए मैंने सोचा कि इस बर मैं आपको भी अपने साथ दिवाली शॉपिंग के लिए लेके चलूँ पर मैं जादा शॉपिंग नहीं कर पाई इस विजिट में क्यूंकि मेरी जादा कंसेंट्रेशन वीडियो शूट करने की तरफ थी और जो भी मैंने खरीदा आपको वीडियो के एंड में मैं जरूर दिखाऊंगी और जो भी मैं अपनी नेक्स्ट विजिट में खरीदोंगी वो मैं आपको इंस्टराम स्टोरीज में जरूर दिखाऊंगी so do follow me on my Instagram account, link in description box. Diwali पर गिफ्ट्स एक्षेंज किया जाते हैं और बहुत लोग द्राइफूट्स एज गिफ्ट्स देते हैं तो यहाँ पर द्राइफूट्स की पैकेजिंग हो रही है कुछ लोग देते हैं, कुछ लोग बॉक्स फिल करवाते हैं और आगे आपको स्टॉल्स मिलेंगे बहुत सारे जहाँ पर आपको जूम्रे मिल जाएगी, कप मिल जाएंगे आगे जाकर हमें दिखें कुछ रंगोली कलर्स वाले स्टॉल्स कुछ छोटे पटाको बाले स्टॉल, यहां पर जादा बड़े पटाकी सेल नहीं किये जाते हैं, क्योंकि यह एक कमर्शियल एरिया है, सो फोदर सिर्टी, सिर्फ खुले एरियास में ही बड़े पटाकी सेल होते हैं, आपको एक गिफ पैकेजिंग का स्टॉल भी मिल जाएग सजी होई है, और पता लग रहा है, हम लोग दिवाली के शॉपिंग के लिए आए हैं, और इसी लिए में कोई इस मार्केट पे आना सबसे जादा अच्छा लगता है दिवाली के टाइम पे, एक साइड पे स्टॉल हैं, एक साइड पे दुकाने हैं, दुकानों के बाहर भी स्टॉल्स लगे हैं, और यह पॉप अप्स हैं, जो मैं आप से बात करी थी कि यह पे सिर्चोटे पटाके जादा तर आपको मिलेंगे, जैसे यह एक शॉप आई जो इन्होंने बाहर एक्स्टेंड की है, स्टॉल्स लगाके ही, यह सेल करते हैं, जो आजकल कंपनी दिवाल पानी गिफ्ट पैकेजिंग रेडी करती है, बिस्किट्स और जूसिस की, और आगे भी ऐसी बहुत सारी शॉप्स हैं, और यह क्रॉकरी के स्टॉल्स हैं कुछ लोग ऐसे भी थे, जो पूछ रहे थे कि आप फोटो लेके जा रहे हो, तो उनको पताना पड़ता है कि यूट्यूब के लिए वीडियो बना रहे हैं आपको अभी बहुत सारे होंस नहीं दे रहे होंगे, और हमें भी लाइक ट्राफिक के बीच बीच में से जाना और शूट करना बहुत डिफिकल्ट लग रहा था, लेकिन जस्ट वन डे बिफोर दिवाली, यदिस्ट अक्टूबर मार्केट में आवाजाही बाहनों की अब दूसरे को ड्राइफूब्स किफ्ट करना बहुत ही जादा पॉपुलर है, और साथ में हमें ये एक जनाब मिले जहां से हमने इनका वाल हैंगिंग्स का प्राइस पूछा, तो जब मैंने इन जनाब से प्राइस पूछा तो इनों ने बोला धाईसो का एक और चार सो क दो और जब मैंने कैमरा ओफ किया तो इनका प्राइस हो गया साड़े तीन सो के दूप, पता नहीं इनोंने कैमरा देख के क्यों जादा प्राइस बताया आपको, आगे चलते हैं और यहां पे हमें मिले कुछ सिल्वर जूल्डरी के आइटम्स, नेक पीस, हैरिंग्स और इ यह हैं अर्टिफिसियल फ्लास मैंने इनसे कोई फ्लास ने लिए, मैंने लिए एक भाईया से जो साथ में फ्लास लेके गूम रहे थे, और वो दे रहे थे, 65 का एक बंच, 50 रुपीज का एक बंच, और मैं आपको वीडियो के एंड में दिखाऊंगी कि मैंने क्या लिया, आगे भी 24 स्टॉल्स हैं, जहां पे आप दिवाली के लिए समान ले सकते हो, पर अब हम ले रहे है यही से टर्न क्योंकि अब हम जा रहे हैं वापिस, जब भी आप ऐसी मार्केट में आऊ तो कुशिश करो कि आप अपनी कंवेंस दूर पाक कर दो, और चल कर मार्केट की वाइप को एंजॉय करो, क्योंकि दो चार दिन तो होते हैं दिवाली के, तब ही आपको ऐसी प्राइस के साथ, इनका प्राइस है 50 रुपीज, भाया डेट सो के दो दे रहे थे लेकिन बहुत ही एजली, थोड़ी सी बागनी के साथ उन्होंने मुझे ये पचास रुपे में दे दिये और इसके साथ मैंने ली हैं फेरी लाइट्स, इनका प्राइस है 20 रुपीज, ये ये लेंथ छोटी है फेरी लाइट्स की, जो बड़ी लेंथ वली है वो 80 रुपीज के आती है और इसके साथ मैंने कुछ कैंडल, कुछ दियास भी ली हैं और जो भी मैं नेक्स लोंगी दिवाली के लिए वो मैं आपको इंस्टराम स्टोरी में जरूर दिखाऊंगी और प यूप्स्विब ऑन चानल